दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्त, 2022 अभी बीता नहीं है और हम 2022 तक के लिए ही इस बिजनेस में आए भी नहीं है। यह जनरेशन टू जनरेशन चलने वाला बिजनेस है। सभी founders को भरोसा भी है कि भले इसमें सक्सेस मिलने में थोड़ा देर लगे, बट इतनी बड़ी सफलता कहीं करोड़ों रुपये लगाकर और दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी संभव नहीं है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना लगभग सभी को विश्वास है। दिक्कत कहाँ है कि यहाँ founders भी दो कैटेगरी में हैं। आर्थिक मामले में कुछ तो मिडिल क्लास में है, जबकि सबसे अधिक लोअर क्लास के हैं। सुबह का व्यवस्था हो गया तो शाम की चिंता लगी रहती है। बहुत सारे लोगों को तो गवर्नमेंट से राशन के रूप में गेहूं चावल भी मिल जाता है, बट गेहूं चावल से तो काम चलेगा नहीं। इसके अलावा भी बहुत सारे खर्चे हैं। बस ऐसे ही अधिकांश founders बेचैन हैं कि जल्दी से जल्दी इनकम स्टार्ट हो जाता तो जिंदगी जीना कुछ आसान हो जाता। ऐसा बात नहीं है कि मिडिल क्लास वाले को पैसा नहीं चाहिए, इन्हें भी चाहिए, बट वे Onpassive को ही लेके नहीं बैठे हुए हैं कि इससे इनकम आएगा तो हमारा काम चलेगा। लेकिन लोअर क्लास वाले founders जरूर आस लगाए हुए हैं कि इनकम स्टार्ट हो जाता तो कुछ काम चलता। ऐसे आस तो सभी founders को है कि जल्दी से जल्दी इनकम शुरू हो जाता तो बढ़िया होता। उधर सीईओ मिस्टर एस के भी सोच है कि founders की इनकम आने के जो भी प्रोसेस हैं उसे जल्दी से जल्दी कंप्लीट किया जाए। दोनों तरफ एक ही तरह की चाहत है, एक ही तरह के सोच हैं। क्योंकि सीईओ मिस्टर एस को भी पता है कि कोई भी founders यहाँ सॉफ्टवेयर इंजीनियर या सॉफ्टवेयर डेवलपर बनने के लिए नहीं ज्वाइन किया है। जाहिर सी बात है वह इनकम के लिए ज्वाइन किया है इसे, क्योंकि जिस समय हम लोग लोगों को मार्केटिंग प्लान शेयर करके इस बिजनेस में लाएं, उस समय वैल्यू की, सक्सेस की या एप्पल की बातें नहीं होती थी। उस वक्त यही बताया जाता था कि यह एक आईटी कंपनी है, इसके सैकड़ों आईटी प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, सभी के सभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड हैं, बस कुछ लाख ही यहाँ founders बनने हैं। इसके बाद जो भी यूजर्स, जो भी कस्टमर्स Onpassive में आएंगे, वे सबके सब founders के ही स्ट्रक्चर में आएंगे। इससे बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट होगा जो हमें इनकम के रूप में हमारे वॉलेट में आएगा और यह इनकम पीढ़ी दर पीढ़ी तक जाने वाला है। तब जाके इतना बड़ा कम्युनिटी बन पाया Onpassive का। Onpassive पर एंड हमारे सीईओ मिस्टर एस पर भरोसा 100% है सभी founders को, इसमें कहीं से भी शंका की कोई बात नहीं है। बस जिस founders के इकोनॉमिकल कंडीशन बिल्कुल खराब है, उन्हें कोई रास्ते नहीं दिख रहे हैं अपनी समस्याओं के समाधान के लिए सिर्फ Onpassive के अलावा। इन जैसे लोगों को लंबे समय इंतजार करना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, जबकि इन्हें भी पता है कि हम जैसे लोगों के सारे समस्याओं का समाधान सिर्फ Onpassive ही है। बस ये अपनी समस्याओं की वजह से चाहते हैं कि अगर दो चार पाँच हजार रुपये इनकम भी स्टार्ट हो जाता तो बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते, क्योंकि ज़रूरतें कम हैं।
फिर जब बाइक कार लेने लायक इनकम होता तो देखा जाता। दरअसल इस बात को हमारे लीडर्स भी समझ रहे हैं, सीईओ मिस्टर एस तक भी समझ रहे हैं। तभी तो वे भी बार बार प्रोडक्ट पैकेज को लेकर कहते हैं कि यह बहुत आसान रहने वाला है सभी founders के लिए, और ये भी कहते हैं कि यहाँ किसी को छोड़ा नहीं जाएगा, सबको साथ लेकर चला जाएगा। यह उनके सोच की विशालता को और महानता को दर्शाता है। दोस्त, सीईओ मिस्टर एस तो चाहते होंगे कि आज का आज इनकम स्टार्ट हो जाए, क्योंकि जितनी हमें जरूरत है पैसों की उससे कम उन्हें भी नहीं है। इतने बड़े बड़े ऑफिस, हजारों employee, data centre, innovative labs, marketing campaign, advertisement, reward, gift, सभी में पैसे ही पैसे खर्च होने हैं। अदर कंपनियों जैसा मनी रोटेशन नहीं करना है कि ज्वाइनिंग धराधर गिरते जा रहा है और उसी में से कमीशन बढ़ते जा रहा है। यहां तो ज्वाइनिंग भी बंद है। अब इनकम जनरेट करने के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। इसलिए हमारे tech team, marketing team, ओ मीडिया टीम सभी के सभी दिन रात लगे हुए हैं ताकि चीजों को सही तरीके से दुनिया में लाया जाए, जिससे विजिटर्स आ सकें, यूजर्स रिसेलर्स आ सकें, ताकि इनकम जनरेट हो सके कंपनी को भी एंड founders को भी। दोस्त, चाहे जो जिस लेवल का भी founders है, समस्याएं सभी के पास है, थोड़े कम या ज्यादा, बट घबराने से कुछ नहीं होगा। भरोसा रखें, हमारे जीवन से समस्याओं को हमेशा के लिए उखाड़ फेंकने के लिए ही Onpassive दुनिया में आ रहा है। जब उतने दिन धैर्य रख लिए तो थोड़ा और सही। बहुत सारे founders कह रहे हैं कि अब लग रहा है 2022 में कुछ नहीं होने वाला, अब तो 2023 का ही इंतजार करना होगा। दोस्त, अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो सब कुछ 2022 में होगा जिसका हम इंतजार कर रहे हैं। बदलने को एक दिन में बहुत सारा कुछ बदल जाता है। अभी तो इस साल में करीब 16-17 दिन बचे हैं, कुछ भी हो सकता है। बट एक चीज का और भी ध्यान रखना है कि एक आईटी कंपनी है, टोटली डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं इसके। टेस्टिंग में, ट्रायल में अगर कुछ चेंज करने का, कुछ एड ऑन करने का जरूरत दिखा तो समय थोड़ा इधर उधर भी हो सकता है, पर इतना जान लीजिए हम अपनी सफलता के बिल्कुल करीब हैं। एक बार सब कुछ सही तरीके से शुरू हो गया तो फिर हम पूर्व के सारे समस्याओं, तकलीफों, दुखों को भूलने वाले हैं। और सब कुछ शुरू होने में अब बहुत अधिक देर भी नहीं लगना है। आपको तो पता है कि मैं Onpassive के भी अपडेट्स देता हूं, CEO mister S and leaders की भी बात करता हूं एंड आप सभी founders की भी बात रखता हूं। मैंने अपना चैनल ही शुरू किया था founders के लिए। मैं यहां शायद पहला यूट्यूबर हूं जो अपने चैनल के माध्यम से founders के भी बात रखता हूं। आप महसूस भी करते होंगे, इसलिए विश्वास रखें मेरे संज्ञान में जो सही होगा मैं वही बोलूंगा, भले थोड़ा देर लगे लेकिन कामयाब हम यहाँ हंड्रेड परसेंट होंगे। थोड़ा मैनेजमेंट को भी ध्यान रखना होगा कि जब सब कुछ परफेक्ट दिखे तभी कोई डेट दे, अन्यथा जैसे दुबई बुर्ज खलीफा पर बिना कोई डेट दिए बड़े लेवल पर मार्केटिंग हुआ था, वैसे भी सरप्राइज दिया जा सकता है founders को। कोई भी founders को गलत ठहरा दे रहा है, जब तक आप किसी चीज के होने का कोई डेट नहीं देंगे कोई टेंशन नहीं है founders को, बट कोई डेट देकर उस डेट पे कुछ ना हो तो स्वाभाविक है कि पैनिक हो सकते हैं founders. दोस्त, यहाँ हर कोई इंसान है और गलतियां इंसान से होती है। हमारे जीवन में भी ऐसा कई बार होता है कि हम किसी को कोई डेट दे दिए कुछ होने का और उस डेट पर वह काम पूरा नहीं हुआ। इसका मतलब ये नहीं कि हम गलत हो गए। जीवन है, यहाँ सब कुछ अपने हाथ में नहीं होता है। कुछ ऊपर वाले के मर्जी पर भी छोड़ दीजिए और विश्वास रखिए, बिंदास रहिए, क्योंकि हमें सफल होने से दुनिया का कोई ताकत नहीं रोक सकता। बस यही चीज काफी है हमारे भरोसे को, हमारे उम्मीद को जिंदा रखने के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्त, धन्यवाद।